आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है कटनी जिले की चिट्ठी आलेख-राकेश चतुर्वेदी, वाचन स्वर दीपा सिंह। कटनी में नौतपा के छठवें दिन भी आसमान में चिलचिलाती धूप और गर्म हवाओं से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त है। कल गुरुवार को अधिकतम तापमान छियालीस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस रहा, वहीं न्यूनतम तापमान चौंतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इस बीच जिले में भूजल स्तर में गिरावट के कारण जल संकट बढ़ गया है। हालांकि जिला प्रशासन की ओर से भी आवश्यक इंतजाम किए जा रहे हैं। गर्मी और लू के प्रकोप से बच्चों को बचाने के लिए कटनी जिले में आगामी एक जून से चौदह जून तक दो सप्ताह के लिए तीन से छह वर्ष तक के बच्चों के लिए आंगनबाड़ी केन्द्रों का संचालन स्थगित कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव की मतगणना चार जून को जिला मुख्यालय पर कृषि उपज मंडी में संपन्न होगी। मतगणना कार्य सुचारू रूप से कराये जाने हेतु तैयारियां की जा रही हैं। मतगणना दलों का प्रथम रेंडमाइजेशन किया गया है। कटनी जिले में दो लोकसभा क्षेत्र आते हैं। जिले का बड़वारा विधानसभा क्षेत्र शहडोल लोकसभा क्षेत्र में और खजुराहो लोकसभा क्षेत्र में मुंडवारा, विजय राघवगढ़ और बहोरीबंद विधानसभा क्षेत्र आते हैं। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी के निर्देश पर उम्मीदवारों के अभिकर्ताओं का एक दिवसीय प्रशिक्षण आज आयोजित किया जा रहा है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर कटनी में नशे से होने वाले दुष्परिणामों से समाज, युवाओं को मुक्त कराने के लिए जन जागृति कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस अवसर पर विश्व स्वास्थ्य संगठन की थीम बच्चों को तंबाकू उद्योग के हस्तक्षेप से बचाना पर आधारित गतिविधियां आयोजित की जा रही हैं। इसी क्रम में अंतर्राष्ट्रीय नशा निवारण दिवस छब्बीस जून के उपलक्ष्य में नशा मुक्ति अभियान पंद्रह से तीस जून तक आयोजित किया जाएगा। कटनी में स्थित नदी, तालाबों, कुओं, बावड़ी और अन्य जल स्रोतों को अविरल बनाए रखने और जल संरचनाओं के संरक्षण के लिए पांच से पंद्रह जून तक विशेष अभियान चलाया जाएगा। इस विशेष अभियान के अंतर्गत जनप्रतिनिधि, सामाजिक और शासकीय संस्थाओं तथा जन अभियान परिषद की सहभागिता भी सुनिश्चित की जाएगी। जिले में स्थापित पिचासी गेहूँ खरीदी केन्द्रों के माध्यम से समर्थन मूल्य पर अब तक बीस हजार बीस किसानों से एक लाख सत्रह हजार दो सौ तिरसठ मीट्रिक टन गेहूँ की खरीदी की जा चुकी है। जिले में अब तक दो सौ बारह करोड़ रुपए का भुगतान भी किसानों के खाते में जमा कराया जा चुका है। जिले में समर्थन मूल्य पर मूंग और उड़द की खरीदी पांच जून तक की जाएगी। इसके लिए तहसीलवार पचपन पंजीयन केन्द्र निर्धारित किए गए हैं। कटनी नगर निगम ने संभावित आपदाओं के पूर्वानुमान और उनसे निपटने की कार्ययोजना तैयार करने के लिए एक प्रकोष्ठ का गठन किया है। प्रभारी कार्यपालन यंत्री राहुल जाखड़ को इस प्रकोष्ठ का प्रभारी नियुक्त किया गया है। ये प्रकोष्ठ तीन दिवस में कार्ययोजना तैयार कर प्रेजेंटेशन के माध्यम से इसे प्रस्तुत करेगा। इसके लिए अधिकारियों कर्मचारियों को अलग अलग दायित्व सौंपे गए हैं।
कटनी में अग्नि दुर्घटनाओं की रोकथाम और भवनों में अग्नि सुरक्षा को लेकर दस दिवसीय अभियान चलाया जाएगा। इस दौरान भवनों का निरीक्षण कर लोगों को अग्नि सुरक्षा उपायों की जानकारी दी जाएगी। भारत शासन लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय नईदिल्ली के निर्देशानुसार 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए एडल्ट बीसीजी वैक्सीनेशन का दो दिवसीय विशेष सत्र तीन और छह जून को आयोजित किया जा रहा है। उपमंडलीय रेल चिकित्सालय में होने वाले इस सत्र का आयोजन जिला स्वास्थ्य समिति छह जिला छह केन्द्र कटनी के सहयोग से किया जा रहा है। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग द्वारा मार्च में जारी विभागीय योजनाओं के जिलेवार राज्य स्तरीय ग्रेडिंग में जिला पंचायत कटनी ने उत्कृष्ट प्रदर्शन कर ए प्लस के साथ द्वितीय स्थान हासिल किया है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।